Box office से जो gangubai kathiawadi के बारे में रिपोर्ट आ रही है, वो साफ तौर पर यह कह रही है कि साउथ की दो फिल्मों ने alia bhatt की gangubai kathiawadi को पीछे कर दिया है। पहले मैं आंकड़े बताऊंगा, फिर हम इस खबर पर डिटेल में बात भी करेंगे। इस समय जो खबर आ रही है वो ये है कि gangubai kathiawadi ने फर्स्ट वीकेंड में, यानी तीन दिन, शुक्रवार, शनिवार और रविवार, इन तीन दिन में करीब 37 करोड़ 25 लाख रुपीस का टोटल नेट Box Office का कलेक्शन किया है। हालांकि फर्स्ट वीकेंड के कमाई के मामले में गंगूबाई को साउथ इंडिया की दो फिल्में पीछे कर चुकी हैं। एक फिल्म है सुपरस्टार अजित कुमार की फिल्म वलिमई और दूसरी है पवन कल्याण की फिल्म भीमला नायक। रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि gangubai kathiawadi ने तीसरे दिन यानी संडे को 15 करोड़ रुपए कमाए, सेकंड डे 12 करोड़ 75 लाख यानी 12 करोड़ 75 लाख रुपीस कमाए, जबकि पहले दिन 9 करोड़ 50 लाख रुपए कमाए थे। अब रिलीज के तीन दिन में फिल्म ने इंडिया में टोटल जो कलेक्शन कर लिया है वो 43.50 करोड़ रुपीस की ग्रॉस कमाई कर ली है और 50 करोड़ रुपए से ज्यादा का वर्ल्ड वाइड ग्रॉस बिजनेस कर लिया है Box Office collection. Gangubai kathiawadi, Valimai और भीमला नायक, इन तीनों फिल्मों ने 24 से 27 फरवरी तक टोटल 206 करोड़, अगर एग्जैक्ट बताऊं मैं आपको तो 206 करोड़ 75 लाख रुपए का ग्रॉस कलेक्शन किया है तीनों फिल्मों ने मिलकर। अगर हम सिर्फ साउथ की दोनों फिल्मों की बात करें तो वलिमई और भीमला नायक ने फर्स्ट वीकेंड ने ग्रॉस कलेक्शन के मामले में gangubai kathiawadi से लगभग दो गुना पैसा कमाया है, यानी gangubai kathiawadi इन दोनों साउथ की फिल्मों से हार गई। वलिमई की बात करें तो तीन दिन में उन्होंने इस फिल्म ने 100 करोड़ रुपए से ज्यादा कमा लिए हैं। अजित कुमार की एक्शन थ्रिलर फिल्म है वलिमई। इसके प्रोमो ने जब इसका ट्रेलर आया था उस वक्त ही काफी धमाल मचाया था। अब इस फिल्म ने पहले ही दिन 35 करोड़ 25 लाख रुपीस का बिजनेस किया, दूसरे दिन 12 करोड़ का किया, थर्ड डे 15.50 यानी 15 करोड़ 50 लाख रुपीस का किया और चौथे दिन रविवार को आते आते इसकी कमाई 19 करोड़ 50 लाख तक पहुंच गई। इस लिहाज से वलिमई ने चार दिन में टोटल 82.25 करोड़ रुपीस यानी 82 लाख, 82 करोड़ 25 लाख रुपीस कमाए। ये इनका ग्रॉस Box Office collection है।
अब भीमला नायक की अगर हम बात करें, पवन कल्याण और राणा दग्गुबाती की ये फिल्म है भीमला नायक, 25 फरवरी को रिलीज हुई है। इस फिल्म ने पहले दिन यानी फ्राइडे को 36 करोड़ रुपीस कमाए थे। दूसरे दिन 21.50 करोड़ यानी 21 करोड़ 50 लाख रुपीस और थर्ड डे 23 करोड़ 50 लाख रुपीस। तो इस लिहाज से इस फिल्म ने तीन दिनों में यानी जो फर्स्ट वीकेंड का टोटल है पवन कल्याण की फिल्म भीमला नायक का, वो करीब करीब 81 करोड़ रुपीस का है। और तीन दिन का अगर हम मिला लें तो 100 करोड़ रुपए से ज्यादा का इन्होंने world wide gross box office collection किया है। यानी वलिमई और भीमला नायक जहां 82 और 81 करोड़ रुपीस के बीच खेल रही हैं, वहीं gangubai kathiawadi 43 करोड़ पर हैं। हिंदी समझने वाले दर्शकों की संख्या, ऐसा माना जाता है कि साउथ इंडियन फिल्मों को समझने वाले या साउथ इंडियन लैंग्वेज को समझने वाले दर्शकों से कहीं ज्यादा है। उसके बावजूद 81 और 82 के आसपास खेल रही हैं ये दोनों साउथ इंडियन फिल्में, लेकिन alia bhatt की फिल्म 43 करोड़ के आसपास ही है। ये वो सच है जो धीरे-धीरे अब बॉलीवुड को समझ में आने लगा है, क्योंकि आंकड़े जो बोल रहे हैं वो झूठ नहीं बोल रहे। कहीं ना कहीं पब्लिक का झुकाव साउथ इंडियन सिनेमा की तरफ अब तेजी से दिखने लगा है।